नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel jenny education पे। मैं हूं आपका होस्ट pharmacist vikas. आज इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों उल्टी को रोकने वाली दवाई के बारे में। जिन लोगों को उल्टी होती है या नोजिया वॉमिटिंग होती है तो उल्टी को रोकने के लिए कौन सी टैबलेट यूज की जाती है उस टैबलेट के बारे में हम जानेंगे। एक गोली खाते ही उल्टी की जो समस्या है वो कम हो जाएगी, उल्टी नहीं होगी, उससे राहत मिलेगी। उस टैबलेट के बारे में हम पूरी डिटेल से जानेंगे। उस टैबलेट का नाम है ondem tablet. ये टैबलेट कौन सी कंडीशन में दी जाती है, किस पेशेंट को ये लेनी चाहिए, इसके साइड इफेक्ट क्या हो सकते हैं, कितनी मात्रा में और कैसे खानी है इस गोली को, कितनी गोली खानी है, सावधानियां क्या रखनी है, सारा कुछ आज इस वीडियो में हम बात करेंगे ondem tablet के बारे में। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेगा, बहुत ही जानकारी आपको मिलेगी। साथ ही दोस्तों चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर अपना प्यार जरूर दिखाइएगा। ऐसी ही नई नई वीडियोस मेडिकल से रिलेटेड आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। चलिए बात करते हैं ondem tablet के बारे में। ondem tablet यहाँ पर इसका ब्रांड नेम है दोस्तों और ये एल्केम कंपनी की मेडिसिन है। मेडिकल स्टोर पर ये ondem के नाम से भी मिल जाती है। ये टैबलेट दो स्ट्रेंथ में आती है, चार एम जी और आठ एम जी के अंदर। बात करते हैं इसके एक्टिव इंग्रेडिएंट के बारे में, इसके अंदर क्या कॉम्पोजिशन होता है। तो इसके अंदर ondansetron होता है जो कि एक प्रकार का एंटी इमेटिक की तरह काम करता है, उल्टी या नोजिया वॉमिटिंग को ये रोकता है। बात कर लेते हैं किस कंडीशन में ये टैबलेट काम आती है, डॉक्टर कब इस टैबलेट को खाने की सलाह देते हैं। तो अगर किसी पेशेंट को उल्टी हो रही है, नोजिया वॉमिटिंग हो रही है, चाहे किसी भी कारण की वजह से अगर उल्टी हो रही है तो उल्टी को रोकने के लिए टैबलेट यूज की जाती है। जैसे कि अगर कोई व्यक्ति यात्रा कर रहा है, ट्रैवल कर रहा है बाइक के थ्रू, बस के थ्रू या कार के थ्रू, उस दौरान अगर उसको उल्टी होती है तो उसको कहा जाता है मोशन सिकनेस। मोशन सिकनेस के ट्रीटमेंट में ये टैबलेट दी जाती है ताकि ये उल्टी को रोक सके। किसी भी कारण की वजह से अगर उल्टी हो रही है तो उसको रोकने के लिए टैबलेट यूज़ की जाती है। इसके अलावा कुछ पेशेंट में कीमोथेरेपी होती है, जिनका कैंसर का इलाज चल रहा है तो उस दौरान भी उल्टी होती है। कीमोथेरेपी के दौरान क्या होता है, एक साइड इफेक्ट होता है जिसकी वजह से नोजिया वॉमिटिंग होने लगती है, उल्टी होने लगती है पेशेंट को, तो उस उल्टी को रोकने के लिए भी टैबलेट यूज़ की जाती है। इसके अलावा जिन लोगों की सर्जरी हुई है तो सर्जरी के बाद में भी उल्टी होने लगती है, क्योंकि एनेस्थीसिया के कारण उल्टी होने लगती है, तो उल्टी को रोकने के लिए टैबलेट यूज़ की जाती है। चाहे किसी भी कारण की वजह से उल्टी हो रही है तो उसको रोकने के लिए टैबलेट यूज़ की जाती है। कुछ पेशेंट ऐसे होते हैं जिनमें पेट में एसिडिटी होने लगती है, पेट में सूजन आ जाती है किसी भी कारण की वजह से, या फिर गैस्ट्रोएंटराइटिस के कारण अगर ये हो रहा है तो उस दौरान भी ये टैबलेट देते हैं ताकि उल्टी को ये रोक सकें। अब बात करते हैं इसकी डोज के बारे में, कितनी मात्रा में कैसे और कब ये टैबलेट खानी होती है। तो ये टैबलेट दोस्तों एंटी इमेटिक टैबलेट है, उल्टी को रोकने के लिए यूज़ होती है। दिन में दो से तीन बार इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। खाना खाने से पहले ये टैबलेट लेनी होती है।
आधा या एक घंटे पहले ये टैबलेट खानी होती है। खाना खाने से पहले दो से तीन बार इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। अडल्ट डोज की हम बात कर रहे हैं। और कुछ टैबलेट ऐसी होती है जिन पर एमडी लिखा रहता है। एमडी का मतलब होता है माउथ डिजॉल्विंग टैबलेट, जिनको डायरेक्टली मुंह में रखना होता है और वो टैबलेट जो है वो डिजॉल्व हो जाती है। अगर कुछ टैबलेट पे एमडी नहीं लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये है कि आप उसको डायरेक्टली पानी के साथ निगल सकते हो। खाना खाने से पहले वो टैबलेट लेनी होती है। बात कर लेते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में, क्या क्या इसके साइड इफेक्ट हो सकते हैं। तो इसकी वजह से देखिए, जो पेशेंट इस टैबलेट का यूज़ कर रहा है उसको हेडेक होने लग सकता है, सिर में दर्द हो सकता है, इसी के साथ में कॉन्स्टिपेशन भी हो सकता है या फिर डायरिया हो सकता है और शरीर में थकान सी महसूस होने लग सकती है। तो ये कुछ इसके कॉमन साइड इफेक्ट हैं। अगर इसके अलावा कोई दूसरे साइड इफेक्ट आपको देखने को मिलते हैं तो आपको तुरंत डॉक्टर से सलाह लेनी है और मेडिसिन को डिसकंटिन्यू करना है। बात कर लेते हैं इसकी सावधानियों के बारे में, क्या इसकी सावधानियां रखनी चाहिए टैबलेट यूज़ करते टाइम। तो पहली सावधानी ये रखनी है कि जो लोग इस टैबलेट का यूज़ कर रहे हैं उनको हैवी मील नहीं लेना है, ज़्यादा भारी भरकम खाना नहीं खाना है, क्योंकि ऑलरेडी नोजिया वॉमिटिंग हो रही है और इस टैबलेट का यूज़ कर रहे हैं उसके बाद में हैवी मील अगर वो ले रहे हैं तो ये जो दिक्कतें हैं वो और ज़्यादा हो सकती है, उससे आराम नहीं मिलेगा, उल्टी और ज़्यादा होने लगेगी। इसके अलावा जिनको पेट में अल्सर हो रहे हैं, पेप्टिक अल्सर की समस्या है, उन लोगों को भी ये टैबलेट यूज़ नहीं करनी है और बिना डॉक्टर की सलाह के आपको कोई भी मेडिसिन यूज़ नहीं करनी है। यूज़ करने से पहले एक बार डॉक्टर या फार्मासिस्ट की सलाह ज़रूर लेनी है। तो आज इस वीडियो में जाना हमने दोस्तों ONDEM tablet के बारे में, उल्टी को रोकने के लिए टैबलेट यूज़ की जाती है। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना। साथ ही दोस्तों ये वीडियो अपने फ्रेंड सर्कल में भी शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी ये इंपॉर्टेंट नॉलेज इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो आज के लिए इतना ही, मिलते एक नए वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए जैनी एजुकेशन यूट्यूब चैनल।